हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PCSMAKER पे। मैं Manish Arya आज जो पढ़ाने वाला हूँ आपको फ्रेंड्स वो बिहार का भूगोल है। फ्रेंड्स तो देखिए, इससे पहले मैंने बिहार का इतिहास कंप्लीट कर चुका हूँ। बहुत ही अच्छा वीडियो है फ्रेंड्स और आप लोगों का रिस्पांस भी बहुत अच्छा है फ्रेंड्स। अगर आप नहीं देखे होंगे ना तो प्लीज़ फ्रेंड्स, अगर आप Bpsc या bihar si या ESI exam का आप तैयारी कर रहे होंगे फ्रेंड्स तो प्लीज़ आप वो वीडियो जाके देखिए, बहुत ही टॉप 360 क्वेश्चन आपको वहाँ पे देखने को मिलेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए आज हम लोग पढ़ेंगे बिहार का भूगोल का महत्वपूर्ण जीके प्रश्न जो हमारा आज का टॉप 140 क्वेश्चन है फ्रेंड्स। ठीक है, तो बने रहिए अपने यूट्यूब चैनल PCSMAKER पर और अपडेटेड 2020 का ये अपडेटेड है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन पे और देखते हैं बिहार का भूगोल का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। ठीक है, तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार में निम्नलिखित में से किस समूह की नदियां गंगा में उत्तर की ओर से आकर मिलती है। तो फ्रेंड्स एक का C is the right answer यानी कि गंडक, कमला और बागमती। सेकेंड क्वेश्चन देखिएगा कि क्षेत्रफल की दृष्टि से बिहार का सबसे बड़ा जिला कौन सा है। तो दो का C is the right answer यानी कि पश्चिमी पश्चिम चंपारण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा थ्री नंबर कि किस देश की सीमा बिहार से जुड़ती है। तो फ्रेंड्स थ्री का B is the right answer यानी कि नेपाल। अगला क्वेश्चन देखिएगा फोर नंबर क्वेश्चन है आपका कि जनगणना 2011 के अनुसार बिहार में सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है। तो चार का A is the right answer यानी कि मुंगेर। अगला क्वेश्चन देखिएगा फाइव नंबर कि बिहार में किस प्रकार के वनों की अधिकता है। तो फ्रेंड्स फाइव का A is the right answer यानी कि मानसूनी पर्णपाती वन। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्स नंबर कि बिहार में किस जिले की सीमा गंगा को स्पर्श नहीं करती है। तो सिक्स का D is the right answer यानी कि इनमें से कोई नहीं गंगा को स्पर्श करती है। अगला क्वेश्चन देखिएगा सेवन नंबर कि उत्तर से दक्षिण की ओर बिहार की लंबाई कितनी है। तो सेवन का B is the right answer यानी कि 345 किलोमीटर। एट नंबर क्वेश्चन देखिएगा कि वर्तमान में क्षेत्रफल की दृष्टि से बिहार का भारत में स्थान है, तो कौन सा स्थान है। तो एट का A is the right answer यानी कि तेरहवा स्थान है। अगला क्वेश्चन है नाइन नंबर कि बिहार का सर्वाधिक वर्षा वाला जिला कौन सा है। तो नाइन का A is the right answer यानी यानी कि किशनगंज है। अगला क्वेश्चन है दस नंबर कि जनगणना 2011 के अनुसार बिहार में लिंगानुपात कितना है। तो फ्रेंड्स टेन का D is the right answer यानी कि नौ सौ अट्ठारह। अगला क्वेश्चन देखिएगा ग्यारह नंबर कि बिहार का कुल क्षेत्रफल कितना है। तो फ्रेंड्स ग्यारह का B is the right answer यानी कि चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। अगला क्वेश्चन देखिएगा बारह नंबर कि पटना का मानक समय भारत के मानक समय से क्या है। तो बारह का A is the right answer यानी कि आगे है। अगला क्वेश्चन है तेरह नंबर कि जनसंख्या घनत्व की दृष्टि से बिहार का देश में कौन सा स्थान है। तो तेरह का A is the right answer यानी कि प्रथम स्थान है। अगला क्वेश्चन है फोर्टीन नंबर कि बिहार किस गोलार्ध में स्थित है। तो चौदह का A is the right answer यानी कि उत्तरी गोलार्ध में स्थित है।
अगला क्वेश्चन देखिएगा, पंद्रह नंबर क्वेश्चन है आपका कि भारत में सबसे ज़्यादा पैराइट कहाँ मिलता है? तो पंद्रह का A is the right answer यानी कि बिहार में मिलता है। अगला क्वेश्चन है सोलह नंबर कि बिहार की मुख्य नकदी फसल निम्नांकित में से कौन सी है? तो सोलह का B is the right answer यानी कि गन्ना, गन्ना है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा सत्रह नंबर कि बिहार का शोक निम्नांकित में किस नदी को कहा जाता है? तो फ्रेंड सत्रह का D is the right answer यानी कि कोसी नदी को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए अठारह नंबर कि जूट का उत्पादन बिहार के किस जिले में सर्वाधिक होता है? तो अट्ठारह का B is the right answer यानी कि किशनगंज में सर्वाधिक होता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा उन्नीस नंबर कि बलसुंदरी मिट्टी बिहार के किस क्षेत्र में पाई जाती है? तो फ्रेंड्स उन्नीस का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि उत्तरी क्षेत्र में पाई जाती है। अगला क्वेश्चन देखिएगा बीस नंबर क्वेश्चन है आपका कि बिहार के सर्व बिहार का सर्वाधिक गर्म जिला कौन सा है? तो बीस का A is the right answer यानी कि गया। अगला क्वेश्चन देखिएगा इक्कीस नंबर कि बिहार में सर्वाधिक भूभाग में पाई जाने वाली मिट्टी है। तो इक्कीस का A is the right answer यानी कि दोमट मिट्टी। ठीक है फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन देखिएगा बाईस नंबर क्वेश्चन है आपका कि वाल्मीकि नगर वन अभ्यारण्य अवस्थित है, कहाँ अवस्थित है? तो बाईस का B is the right answer यानी कि पश्चिम चंपारण में अवस्थित है। अगला क्वेश्चन है आपका तेईस नंबर कि पुराना बिहार का कितना प्रतिशत जमीन लेकर झारखंड राज्य बना है? तो तेईस का B is the right answer यानी कि पैंतालीस पॉइंट एट फाइव परसेंट। अगला क्वेश्चन है चौबीस नंबर की झारखंड राज्य बनने के बाद बिहार राज्य के पास कितना प्रतिशत जमीन बच गया है? तो चौबीस का A is the right answer यानी कि लगभग फिफ्टी फोर परसेंट। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स पच्चीस नंबर कि बिहार की सीमा से लगने वाली भारत के राज्यों की संख्या है कितनी है? तो पच्चीस का A is the right answer यानी कि तीन है। अगला क्वेश्चन देखिएगा छब्बीस नंबर कि निम्नलिखित में भारत के किस राज्य की सीमा बिहार राज्य की सीमा को स्पर्श नहीं करती है? तो छब्बीस का D is the right answer यानी कि ओडिशा। ठीक है फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन देखिएगा सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है आपका कि बिहार विस्तृत है, तो कहाँ विस्तृत है? तो सत्ताईस का A is the right answer यानी कि कर्क रेखा के उत्तर में विस्तृत है। अगला क्वेश्चन देखिएगा अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है आपका कि बिहार के किस जिला का नाम बताएं जिसकी सीमा उत्तर प्रदेश और झारखंड दोनों को स्पर्श करती है? तो अट्ठाईस का D is the right answer यानी कि रोहतास जिला। अगला क्वेश्चन देखिए ट्वेंटी नाइन नंबर कि समुद्र तल से बिहार की ऊंचाई है कितनी है? तो उनतीस का C is the right answer यानी कि एक सौ तिहत्तर फीट है।
अगला क्वेश्चन देखिएगा, तीस नंबर क्वेश्चन है आपका कि गंगा का उत्तरी मैदान बिहार के कितने क्षेत्रफल पर विस्तृत है? तो तीस का C is the right answer यानी कि छप्पन हज़ार नौ सौ अस्सी वर्ग किलोमीटर। अगला क्वेश्चन देखिएगा थर्टी फर्स्ट नंबर कि बिहार में गंगा का दक्षिणी भाग कितने क्षेत्रफल पर विस्तृत है? तो फ्रेंड्स थर्टी वन का C is the right answer यानी कि तैंतीस हज़ार छः सौ सत्तर वर्ग किलोमीटर। अगला क्वेश्चन थर्टी टू नंबर कि बिहार के उत्तर पश्चिमी में स्थित हरदा नदी की घाटी को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? तो बत्तीस का B is the right answer यानी कि दून घाटी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है तैंतीस नंबर कि बिहार में दक्षिणी गंगा के मैदान की ढाल है। तो तैंतीस का A is the right answer यानी कि दक्षिण से उत्तर। थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि गंगा में के मैदानी भाग की ढाल प्रति किलोमीटर कितनी है? तो चौंतीस का B is the right answer यानी कि छः सेंटीमीटर। अगला क्वेश्चन देखिएगा पैंतीस नंबर है कि बिहार के किस जिले में सोमेश्वर की पहाड़ी स्थित है? तो पैंतीस का A is the right answer यानी कि पश्चिमी चंपारण में। अगला क्वेश्चन है थर्टी सिक्स नंबर कि नालंदा जिले में स्थित है। तो फ्रेंड्स थर्टी सिक्स का D is the right answer यानी कि उपयुक्त सभी यानी कि राजगीर की पहाड़ियाँ, गिरिडीह की पहाड़ियाँ और बिहार शरीफ की बड़ी पहाड़ी, ये सब स्थित है। अगला क्वेश्चन देखिएगा थर्टी सेवन नंबर कि बिहार के तराई प्रदेश विस्तृत है। तो थर्टी सेवन का फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि भारत नेपाल सीमा के समानांतर। नेक्स्ट देखिएगा थर्टी एट नंबर क्वेश्चन है आपका कि बिहार राज्य के पश्चिमोत्तर कोने पर हिमालय की एक चोटी है, इसे किस नाम से जाना जाता है? तो थर्टी एट का D is the right answer यानी कि सोमेश्वर की पहाड़ी के नाम से जाना जाता है। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है कि बिहार का कौन सा जनपद झारखंड से अंतर्राज्य सीमा नहीं बनाता है? तो फ्रेंड्स थर्टी नाइन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि बक्सर। अगला क्वेश्चन देखिएगा फोर्टी नंबर क्वेश्चन है आपका कि नेपाल के सीमा को स्पर्श करने वाले बिहार के जिले का सही समूह है कौन सा है? तो फ्रेंड देखिएगा चालीस का A is the right answer यानी कि पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, सीतामढ़ी, मधुबनी, सुपौल, अररिया और किशनगंज। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन है आपका कि झारखंड की सीमा को स्पर्श करने वाले बिहार के जिलों का सही समूह है। तो फोर्टी वन का C is the right answer यानी कि रोहतास, औरंगाबाद, गया, नवादा, जमुई, बांका, भागलपुर और कटिहार है। ठीक है, ये याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा फोर्टी टू नंबर क्वेश्चन है आपका कि बिहार में लाल बलुई मिट्टी का विस्तार पाया जाता है। तो फोर्टी टू का C is the right answer, यानी कि रोहतास एवं कैमूर के पठारी पठारी भाग में पाया जाता है। ठीक है, <clears throat> 43 नंबर क्वेश्चन देखिएगा कि बिहार के भांगर मिट्टी में प्रमुख फसल पैदा किया जाता है, उसका सही समूह है। क्या है सही समूह? तो 43 का friends A is the right answer, यानी कि धान, गेहूं, ज्वार, बाजरा, जूट। 44 नंबर क्वेश्चन देखिएगा कि बिहार में बलसुंदरी मिट्टी का प्रधान फसल है। तो फ्रेंड्स 44 का A is the right answer, यानी कि धान, गेहूं, गन्ना और चना है। अगला क्वेश्चन देखिए 45 नंबर क्वेश्चन है आपका कि बिहार में लाल मिट्टी की प्रधान फसल है, कौन कौन है? तो 45 का B is the right answer, यानी कि दलहन, तिलहन और गेहूं। 46 नंबर क्वेश्चन देखिएगा कि गंगा के मैदान की पुरानी कछारी मिट्टी कहलाती है, क्या कहलाती है? तो 46 का C is the right answer, यानी कि खादर कहलाती है। अगला क्वेश्चन देखिएगा 47 नंबर कि बिहार के अधिकांश भाग आच्छादित हैं। तो 47 का B is the right answer, यानी कि कछारी मिट्टी से। अगला क्वेश्चन देखिएगा 48 नंबर की बिहार में सर्वाधिक वर्षा कहाँ के मानसून से प्राप्त होती है? तो फ्रेंड्स 48 का B is the right answer, यानी कि बंगाल की खाड़ी से। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा 49 नंबर क्वेश्चन है आपका कि बिहार के मैदानी भागों में चलने वाली गर्म हवा जिसे लू कहा जाता है उसकी रफ्तार कितनी होती है? तो 49 का C is the right answer, यानी कि 8 से 16 किलोमीटर प्रति घंटा। 50 नंबर क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि किशनगंज कहाँ, मतलब किशनगंज जहाँ सर्वाधिक औसत वर्षा होती है बिहार के किस प्रादेशिक प्रदेश में पड़ता है? तो फ्रेंड्स 50 का B is the right answer, यानी कि उत्तर पूर्व मैदानी भाग। अगला क्वेश्चन देखिएगा 51 नंबर क्वेश्चन है फ्रेंड्स, देखिएगा इसको। ठीक है, क्वेश्चन है आपका कि बिहार में स्थित अभ्यारण्यों, जैविक उद्यानों और स्थित जिलों को सम्मिलित करें। अभ्यारण्य, जैविक उद्यान हो गया और स्थित जिला, मतलब कौन सा अभ्यारण्य किस जिले से संबंधित है। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिएगा 51 नंबर। तो फ्रेंड्स आपका जो 51 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। मतलब क्या, संजय गांधी जैविक उद्यान जो है वो पटना में है। ठीक है, आगे देखिएगा कि वाल्मीकि अभ्यारण्य कहाँ है, तो चंपारण में है। ठीक है, आगे देखिए कैमूर अभ्यारण्य कहाँ है, तो कैमूर अभ्यारण्य रोहतास में है। गौतम बुद्ध अभ्यारण्य कहाँ है, तो गौतम बुद्ध गौतम बुद्ध अभ्यारण्य जो है वो बोधगया में है। और राजगीर अभ्यारण्य कहाँ है, तो राजगीर अभ्यारण्य फ्रेंड्स आपका नालंदा में है। ठीक है, तो right answer option number A आपका सही हो जाएगा, मैच कर लीजिएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा 52 नंबर क्वेश्चन है कि गंगा नदी किस स्थान के निकट बिहार के मैदान में प्रवेश करती है? तो बावन का D is the right answer, यानी कि भभुआ, बक्सर, आरा उपयुक्त सभी आपका राइट आंसर हो जाएगा। 53 नंबर क्वेश्चन है कि गंगा नदी का बिहार में लगभग कितनी है?
कि लंबाई उसकी कितनी है? तो 53 का A is the right answer यानी कि 425 किलोमीटर है। अगला क्वेश्चन है 54 नंबर कि बिहार में गंगा की ऊपरी सहायक नदियों में सबसे लंबी सहायक नदी कौन सी है? तो फ्रेंड्स 54 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि कोसी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा 55 नंबर क्वेश्चन है आपका कि बिहार में गंगा की उत्तरी सहायक नदियों में सबसे लंबी नदी कोसी है जिसकी लंबाई बिहार में है, कितनी है बिहार में उसकी लंबाई? तो 55 का बीस द राइट आंसर 120 किलोमीटर है। अगला क्वेश्चन देखिएगा 56 नंबर क्वेश्चन है आपका कि घाघरा नदी बिहार के किस जिले में प्रवेश करती है? तो छप्पन का A is the right answer के सारण जिला में प्रवेश करती है। अगला क्वेश्चन है 57 नंबर कि दक्षिण बिहार की प्रधान नदी सोन का उद्गम स्थल है। तो संतावन का A is the right answer यानी कि अमरकंटक। अगला क्वेश्चन देखिएगा अंठावन नंबर है फ्रेंड्स कि दक्षिण बिहार की नदी पुनपुन का उद्गम स्थल है, क्या है? तो अंठावन का D is the right answer यानी कि पलामू की चौराहा पहाड़ी। अगला क्वेश्चन देखिएगा 59 नंबर क्वेश्चन है आपका कि कर्मनाशा जो विंध्याचल पहाड़ी से निकल निकलती है बिहार के किस जगह पर गंगा में मिलती है? तो 59 का B is the right answer यानी कि चौसा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा 60 नंबर क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि बिहार के किस जिले में कोल ककोलत जल प्रपात है? तो 60 का friends C is the right answer यानी कि नवादा में है। अगला क्वेश्चन है 61 नंबर की बिहार में गर्म जल स्रोतों का सुप्रसिद्ध ऐतिहासिक स्थल है। तो फ्रेंड्स 61 का C is the right answer यानी कि राजगीर है। अगला क्वेश्चन देखिएगा 62 नंबर की वह नदी जो अपना मार्ग बदलने के लिए कुख्यात है। तो फ्रेंड्स बासठ का A is the right answer यानी कि कोसी। अगला क्वेश्चन देखिएगा 63 नंबर क्वेश्चन है आपका कि एकमात्र नदी जिसका उद्गम स्थल जमुई में है। तो फ्रेंड्स 63 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि पंचोन। अगला क्वेश्चन है 64 नंबर कि मुंगेर जिले में स्थित गर्म जल के सोते का सही समूह कौन सा है? तो फ्रेंड्स 64 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि सीता कुंड, रामेश्वर कुंड, लक्ष्मण कुंड और ऋषि कुंड है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा 65 नंबर क्वेश्चन है क्या कि बिहार का मुजफ्फरपुर शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो फ्रेंड्स 65 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि बूढ़ी गंडक नदी के किनारे। 66 नंबर क्वेश्चन देखिएगा कि फल्गु नदी के किनारे पर कौन सा पर्यटन स्थल स्थित है? तो फ्रेंड्स छियासठ का A is the right answer यानी कि बोधगया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी सेवन नंबर की सोमेश्वर की पहाड़ी से निकलने वाली नदी है, तो कौन नदी है? तो फ्रेंड्स सिक्सटी सेवन का A is the right answer यानी कि बूढ़ी गंडक। अगला क्वेश्चन देखिएगा सिक्सटी एट नंबर कि बिहार के मध्य भाग में गंगा नदी बहती है, तो कैसे बहती है? तो सिक्सटी एट का B is the right answer यानी कि पूर्व से पश्चिम की ओर बहती है। अगला क्वेश्चन देखिएगा सिक्सटी नाइन नंबर क्वेश्चन है कि बिहार के किस नदी को सदा नीरा नाम से जाना जाता है? तो सिक्सटी नाइन का A is the right answer यानी कि गंडक नदी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा फ्रेंड्स सेवेंटी नंबर है कि फल्गु नदी गया से आगे उत्तर पूरब दिशा में बढ़ने के बाद कई शाखा में विभक्त हो जाती है, उस जगह का नाम बताएं। तो सत्तर का फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि बराबर के पहाड़ी के निकट। सेवेंटी वन नंबर क्वेश्चन देखिएगा फ्रेंड्स कि क्या है क्या कि बिहार में निम्नलिखित में से कौन से समूह की नदियाँ गंगा अथवा उसकी सहायक नदियों में उत्तर की ओर से आकर मिलती है? तो फ्रेंड्स सिक्स सेवेंटी वन का C is the right answer की गंडक, कमला और बाग, बागमती। अगला क्वेश्चन देखिएगा सेवेंटी टू नंबर की दो नदियों दो नदियों के बीच की भूमि को क्या कहा जाता है? तो सेवेंटी टू का B is the right answer यानी कि दोआब भूमि। अगला क्वेश्चन देखिएगा सेवेंटी थ्री नंबर की कोल काकोलत जल प्रपात की ऊंचाई क्या है? तो काकोलत जलप्रपात की ऊंचाई फ्रेंड्स क्या है? तो सेवेंटी थ्री का A is the right answer यानी कि सैंतालीस मीटर। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी फोर नंबर की उत्तरी बिहार के किस नदी की औसत धारा सर्वाधिक है? तो चौहत्तर का C is the right answer यानी कि बूढ़ी गंडक। अगला क्वेश्चन है पचहत्तर नंबर की त्रिवेणी नहर में किस नदी से पानी आता है? तो पचहत्तर का C is the right answer की गंडक नदी। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी सिक्स नंबर कि बिहार की सबसे प्राचीन नहर प्रणाली है। तो फ्रेंड्स सेवेंटी सिक्स का A is the right answer यानी कि सोन कनाल। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी सेवन नंबर की कोसी परियोजना कब बनकर तैयार हुई? तो सतहत्तर का D is the right answer यानी कि उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी एट नंबर की कोसी परियोजना किसकी संयुक्त परियोजना है? तो सेवेंटी एट का B is the right answer यानी कि बिहार और बिहार नेपाल की। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी नाइन नंबर की कोसी नदी परियोजना बिहार के किस क्षेत्र में स्थित है? तो सेवेंटी नाइन का B is the right answer यानी कि उत्तरी पूर्वी क्षेत्र में स्थित है। एटी नंबर क्वेश्चन है आपका कि बिहार की प्रमुख बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना परियोजनाएं हैं। तो फ्रेंड्स अस्सी का D is the right answer इनके उपयुक्त सभी, मतलब क्या सोन नदी घाटी परियोजना, गंडक नदी घाटी परियोजना, कोसी नदी घाटी परियोजना, ये सभी आपका राइट है। अगला क्वेश्चन देखिएगा एट्टी वन नंबर क्वेश्चन है आपका कि स्वतंत्रता पूर्व बिहार में कौन सी नहर प्रणाली थी? तो 81 का friends right answer option number A सही हो जाएगा, यानी कि सोन नहर प्रणाली। 82 नंबर क्वेश्चन है कि बिहार का प्रमुख खाद्यान्न फसल क्या है? तो 82 का A is the right answer यानी कि चावल है। अगला क्वेश्चन है 83 नंबर कि निम्नलिखित में कौन खरीफ फसल है? तो 83 का C is the right answer यानी कि धान है। अगला क्वेश्चन 84 नंबर देखिएगा कि बिहार में मड़ुआ का सर्वाधिक उत्पादन किस जिले में होता है? तो फ्रेंड्स 84 का A is the right answer यानी कि दरभंगा में होता है। 85 नंबर क्वेश्चन है कि बिहार में गन्ना का सर्वाधिक उत्पादन होता है, कहाँ पे होता है? तो 85 का A is the right answer यानी कि उत्तरी पश्चिमी क्षेत्र में होता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा 86 नंबर क्वेश्चन है आपका कि बिहार में जूट प्रमुखता से लगाया जाता है। तो 86 का A is the right answer यानी कि उत्तरी पूर्वी मैदान में। अगला क्वेश्चन है 87 नंबर कि बिहार में उत्पादन की दृष्टि से चावल के बाद दूसरी फसल कौन है? तो फ्रेंड्स 87 का A is the right answer यानी कि गेहूँ है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा 88 नंबर क्वेश्चन है कि बिहार में कहाँ जूट का सर्वाधिक उत्पादन होता है? तो 88 का B is the right answer यानी कि पूर्णिया एवं कटिहार में होता है। अगला क्वेश्चन 89 नंबर कि बिहार के किस जिले में फलों का सर्वाधिक उत्पादन होता है? तो 89 का D is the right answer यानी कि मुजफ्फरपुर में होता है। अगला क्वेश्चन है 90 नंबर कि बिहार का सबसे प्राचीन उद्योग है, तो कौन है? तो 90 का B is the right answer यानी कि चीनी। अगला क्वेश्चन देखिएगा फ्रेंड्स 91 नंबर क्वेश्चन है आपका कि बिहार में महत्वपूर्ण कृषि आधारित उद्योग है। तो 91 का D is the right answer यानी कि उपयुक्त सभी, चीनी उद्योग, जूट उद्योग और चाय उद्योग। अगला क्वेश्चन है 92 नंबर कि भारत में एकमात्र पाइराइट उत्पादक राज्य है। तो फ्रेंड्स 92 का C is the right answer यानी कि बिहार। अगला क्वेश्चन देखिएगा 93 नंबर कि बिहार में सोना के सुरक्षित भंडार है। तो फ्रेंड्स 93 का C is the right answer यानी कि जमुई में और पश्चिम चंपारण में, यानी कि right answer option number C आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन 94 नंबर की शिवालिक श्रेणी के निचले भाग को कहा जाता है। तो चौरानवे का C is the right answer यानी कि तराई कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा 95 नंबर कि बिहार की जलवायु है। तो फ्रेंड्स 95 का A is the right answer यानी कि भू मध्य सागरीय है। अगला क्वेश्चन है 96 नंबर की निम्नांकित में कौन बिहार की जलवायु को प्रभावित करने वाला कारक नहीं है? तो 96 का D is the right answer यानी कि गंगा नदी। अगला क्वेश्चन है 97 नंबर कि सोमेश्वर पहाड़ियाँ स्थित हैं, कहाँ स्थित है? तो 97 का B is the right answer यानी कि चंपारण में स्थित है। अगला क्वेश्चन है 98 नंबर कि दियारा का अर्थ क्या है? तो दियारा का क्या अर्थ है? तो 98 का C is the right answer यानी कि बाढ़ग्रस्त क्षेत्र। 99 नंबर क्वेश्चन देखिएगा कि कोसी परियोजना शुरू हुआ तो कब हुआ था? तो 99 का D is the right answer यानी कि 1954 में शुरू हुआ था। 100 नंबर क्वेश्चन है कि बिहार में दूरदर्शन केंद्र स्थापित हुआ, कब हुआ था और कहाँ हुआ था? तो फ्रेंड्स 100 का B is the right answer कि मुजफ्फरपुर में हुआ था और 1978 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है 101 नंबर क्वेश्चन। तो फ्रेंड्स एक सौ one hundred one number question देखने से पहले फ्रेंड्स प्लीज़ अगर आप अभी तक अपने यूट्यूब चैनल को PCS Maker को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे ना तो फ्रेंड्स प्लीज़ फ्रेंड्स यहाँ पे रेड बटन होगा उसको क्लिक कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा क्योंकि जितने भी वीडियो हो, क्योंकि फ्रेंड्स ये Bpsc के लिए स्पेशली Bpsc, Bihar SI, ESI, ठीक है, इसके लिए बिहार पुलिस सबके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जितने भी बिहार एग्जाम जो आपके होते हैं वो सबके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। तो प्लीज़ एक बार विश्वास करके इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि फ्रेंड्स आप लोगों के लिए मैं अच्छे अच्छे कंटेंट लाते रहूँगा और आपको हमेशा ऐसे सीरीज देते रहूँगा फ्रेंड्स, ठीक है। और अगर आप लोग का बिहार, बिहार के इतिहास में बहुत ही अच्छा रिस्पांस और प्यार रहा फ्रेंड्स, तो प्लीज़ ऐसे ही बनाए रखिए क्योंकि मैं आप लोग के लिए डेली बिहार से रिलेटेड जो भी आपका आने वाले एग्जाम में Bpsc का जो अभी एग्जाम आने वाला है उसके लिए जो भी इंपॉर्टेंट है मैं आप लोग कंटिन्यू लेके आऊँगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो प्लीज़ आपसे फ्रेंड्स बस ये रिक्वेस्ट है कि फ्रेंड्स अगर आपके अगर क्लास में अगर थोड़ा सा ऐड आए तो प्लीज़ उस ऐड को स्किप मत कीजिएगा, थोड़ा सा देख लीजिएगा क्योंकि आप लोग का बस थोड़ा सा प्यार और सपोर्ट चाहिए फ्रेंड्स, ठीक है, क्योंकि आप लोग के लिए मेहनत कर रहे हैं तो प्लीज़ फ्रेंड्स थोड़ा सा आप इतना मतलब हम लोग के लिए कर सकते हैं प्लीज़, ठीक है ना। तो देखते हैं हम लोग 101 नंबर क्वेश्चन क्या है <clears throat> कि वाल्मीकि, वाल्मीकि नगर किसका अभ्यारण्य है? तो वाल्मीकि नगर किसका अभ्यारण्य है? तो फ्रेंड्स 101 का D is the right answer इनकी बाघों का। 102 नंबर क्वेश्चन देखिएगा कि किस नदी को उद्गम और संगम बिहार में है? तो 102 का B is the right answer इनकी बूढ़ी गंडक का। अगला क्वेश्चन 103 नंबर कि बहुचर्चित बिहार भूकंप 1934 के किस माह में आया था? तो 103 का A is the right answer यानी कि मई में आया था। 104 नंबर क्वेश्चन देखिए कौन सुमेलित नहीं है, इसमें से कौन मैच नहीं कर रहा है फ्रेंड्स? तो 104 का D is the right answer यानी कि सोन द्रोणवती ये मैच नहीं कर रहा है, सरयू घाघरा ये कर रहा है, सदा नीर गंडक बूढ़ी गंडक सिक्र सिकरहना ये सही कर रहा है, लेकिन आपका सोन द्रोणवती सही मैच नहीं कर रहा है। अगला क्वेश्चन देखिए 105 नंबर की कुंड और ताल स्थलाकृतियाँ पाई जाती हैं, तो कहाँ पाई जाती हैं? तो 105 का D is the right answer कि पर्वत और मैदानों में पाई जाती है। 106 नंबर क्वेश्चन देखिएगा कि देवदार चीड़ एवनुस किस प्रकार के वन हैं? तो फ्रेंड्स 106 का C is the right answer यानी कि शंकुधारी।
अगला क्वेश्चन 107 नंबर की बिहार राज्य की समुद्र तल से औसत ऊंचाई कितनी है? तो 107 का C is the right answer यानी कि एक सौ तिहत्तर फीट है। 108 नंबर क्वेश्चन देखिएगा कि बलसुंदरी मिट्टी बिहार के किस जिले में पाया जाता है? तो फ्रेंड्स 108 का B is the right answer यानी कि सहरसा, दरभंगा, मुजफ्फरपुर और सारण में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है 109 नंबर कि बिहार में सर्वाधिक आर्द्रता वाला जिला कौन है? तो फ्रेंड्स 109 का A is the right answer यानी कि भागलपुर है। अगला क्वेश्चन 110 नंबर की कौन से समूह की नदियां बिहार एवं उत्तर प्रदेश के बीच सीमा रेखा बनाता है? तो 110 का D is the right answer यानी कि कर्मनाशा, गंडक और घाघरा। 111 नंबर क्वेश्चन है कि बिहार के किस जिले को वर्मी कंपोस्ट जिला के नाम से जाना जाता है? तो 111 का A is the right answer यानी कि बेगूसराय को जाना जाता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा 112 नंबर क्वेश्चन है कि विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन अभ्यारण्य कब स्थापित किया गया? तो फ्रेंड्स 112 का C is the right answer यानी कि 1990 में स्थापित किया गया। 113 नंबर क्वेश्चन है कि भागलपुर शहर किस नदी के किनारे बसा है? तो फ्रेंड्स 113 का A is the right answer यानी कि गंगा नदी के किनारे बसा है। 114 नंबर क्वेश्चन देखिएगा कि बिहार भारत का मध्यम आकार वाला राज्य है जो, तो फ्रेंड्स 114 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि क्षेत्रफल में तेरहवें सबसे बड़ा तथा जनसंख्या में तीसरा सबसे बड़ा है। अगला क्वेश्चन देखिएगा 115 नंबर क्वेश्चन है कि पटना हवाई अड्डे का नाम क्या है? तो फ्रेंड्स 115 का B is the right answer यानी कि लोकमान्य जयप्रकाश नारायण हवाई अड्डा। 116 नंबर क्वेश्चन है कि बिहार के साथ गंडक परियोजना में किस राज्य की साझेदारी है? तो 116 का friends D is the right answer यानी कि उत्तर प्रदेश की। अगला क्वेश्चन है 117 नंबर की किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? तो फ्रेंड्स 117 का C is the right answer होगा यानी कि कोसी नदी को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है 118 नंबर की बिहार में जूट का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला जिला कौन सा है? तो 118 का A is the right answer यानी कि पूर्णिया। अगला क्वेश्चन देखिए 119 नंबर की बिहार में चावल शोध एवं विकास संस्थान कहाँ अवस्थित है? तो 119 का A is the right answer यानी कि आरा में अवस्थित है। 120 नंबर क्वेश्चन है कि बिहार राज्य की सीमाएं कितने राज्यों से घिरी हुई है? तो फ्रेंड्स 120 का A is the right answer यानी कि तीन राज्यों से घिरी हुई है।
अगला क्वेश्चन 121 नंबर कि हाजीपुर किस लिए जाना जाता है? तो 121 का D is the right answer यानी कि फल परिसंस्करण के लिए जाना जाता है। अगला क्वेश्चन 122 नंबर की बिहार में भूमि का उपजाऊ अंश किस क्षेत्र में है? तो 122 का C is the right answer यानी कि उत्तरी बिहार में है। अगला क्वेश्चन 123 नंबर की बिहार के उत्तरी मैदानी खंड को दो भागों में कौन सी नदी बांटती है? तो 123 का D is the right answer यानी कि बागमती नदी। अगला क्वेश्चन है 124 नंबर कि बिहार के पूर्वी भाग में किसकी अधिक खेती होती है? तो फ्रेंड्स 124 का A is the right answer यानी कि पटसन की ज़्यादा होती है। 125 नंबर क्वेश्चन है कि बिहार में शहरी आबादी कुल आबादी का कितना प्रतिशत है? तो 125 का D is the right answer यानी कि दस दशमलव चार छः प्रतिशत। अगला क्वेश्चन है 126 नंबर कि बिहार का कौन सा शहर वन्य जीव सेंचुरियों और राष्ट्रीय पार्क के लिए प्रसिद्ध है? तो फ्रेंड्स 126 का D is the right answer यानी कि गया। अगला क्वेश्चन 127 नंबर की बिहार शिक्षा परियोजना किसकी भागीदारी से शुरू की गई है? तो 127 का friends D is the right answer यानी कि यूनिसेफ। अगला क्वेश्चन है 128 नंबर कि हिमालय क्षेत्र से निकलकर बिहार में प्रभावित होने वाली नदियां हैं, कौन कौन नदियां हैं? तो 128 का D is the right answer यानी कि गंगा, घाघरा, बूढ़ी गंडक, बागमती, कोसी, महानंदा आदि ये सब नदियां हैं। अगला क्वेश्चन देखिए एक सौ उनतीस नंबर क्वेश्चन है आपका कि दक्षिणी पठारी क्षेत्र से निकलकर बिहार में प्रभावित होने वाली नदियां हैं, कौन है? तो 129 का friends A is the right answer यानी कि सोन, कर्मनाशा, पुनपुन, फल्गु, शकड़ी आदि ये नदियां हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा 130 नंबर क्वेश्चन है आपका कि बिहार में कुल भू क्षेत्र का लगभग कितना प्रतिशत भाग बहुफसली क्षेत्र के अंतर्गत आता है? तो 130 का friends C is the right answer यानी कि 19.6 प्रतिशत। अगला क्वेश्चन देखिएगा 131 नंबर क्वेश्चन है कि बिहार के निम्नलिखित नगरों में से कौन सा पर्यटक स्थल है? तो फ्रेंड्स 131 का C is the right answer यानी कि लौरिया। अगला क्वेश्चन देखिए 132 नंबर के बिहार का कौन सा जनपद झारखंड से अंतर्राज्यीय सीमा नहीं बनाता है? तो फ्रेंड्स 132 का A is the right answer यानी कि बक्सर। अगला क्वेश्चन देखिएगा 133 नंबर क्वेश्चन है आपका कि घारवाड़ समूह की चट्टान अवसादें पाई जाती है। तो फ्रेंड्स 133 का C is the right answer यानी कि बिहार के दक्षिण पूर्वी भाग में पाई जाती है। अगला क्वेश्चन देखिए 134 नंबर क्वेश्चन है आपका कि बिहार की सुमेश्वर श्रेणी है। तो फ्रेंड्स 134 का D is the right answer इन सबों से नई। तो बिहार की जो सोमेश्वर श्रेणी है इन सबों से नई है, मतलब कि पारसनाथ पहाड़ी से पुरानी, राजमहल पहाड़ी से पुरानी और खड़गपुर पहाड़ी से पुरानी, मतलब ये तीनों पहाड़ी से नहीं सबसे नई है। ठीक है, तो ऐसे याद रखिए। 135 नंबर क्वेश्चन है कि बिहार में दामोदर प्रभावित होती है। तो फ्रेंड्स 135 का B is the right answer, यानी कि एक भ्रंश घाटी में प्रभावित होती है। 136 नंबर क्वेश्चन है कि यह राज्य नमक का उत्पादक नहीं है। कौन सा राज्य नहीं है? तो 136 का B is the right answer, यानी कि बिहार नहीं है। अगला क्वेश्चन देखिएगा फ्रेंड्स, एक सौ सैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि बिहार राज्य की औसत वार्षिक वर्षा है कितनी होती है? तो एक सौ सैंतीस का B is the right answer, कि 50 सेंटीमीटर से 150 सेंटीमीटर तक होती है। अगला क्वेश्चन है आज और, और लास्ट क्वेश्चन है हमारा 138 नंबर कि निम्नलिखित देशांतर रेखाओं में से कौन सी बिहार से होकर गुजरती है? तो फ्रेंड्स 138 का B is the right answer, यानी कि छियासी एटी सिक्स डिग्री। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए फ्रेंड्स आपका जो यहाँ पे टॉप 138 क्वेश्चन है वो यहाँ पे कंप्लीट होता है फ्रेंड्स। तो ठीक है फ्रेंड्स, तो प्लीज़ अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे ना फ्रेंड्स, तो प्लीज़ आप अगर अभी तक लाइक नहीं किए होंगे ना तो प्लीज़ फ्रेंड्स इसे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। ठीक है, क्योंकि प्लीज़ आपको थोड़ा सा लाइक करना है फ्रेंड्स। ठीक है, और अपने यूट्यूब चैनल PCS MAKER पे फ्रेंड्स अगर आप नए होंगे ना तो प्लीज़ आप अपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे बिहार से रिलेटेड आपको जितने भी टॉपिक है वो सबसे पहले क्लियर होगा। अब फ्रेंड्स आज से आप लोगों को बिहार का करंट अफेयर स्टार्ट हुआ है, तो जो भी लेटेस्ट जो 2021 तक जो भी आपका जो अपडेटेड है फ्रेंड्स वो सब अपडेटेड आज से पढ़ाया जाएगा। तो आपको करंट अफेयर भी आपको इस चैनल पे मिलेगा फ्रेंड्स, बिहार का जीके मिलेगा और आपका टेस्ट एडिटोरिया का फ्रेंड्स और जो टॉपिक्स बाय टेस्ट होता है वो सब मिलेगा। तो प्लीज़ फ्रेंड्स बने रहिए अपने यूट्यूब चैनल PCS MAKER पे, लेकिन इससे बेहतर आपको नहीं मिलेगा। प्लीज़ फ्रेंड्स सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं कल फिर एक नए वीडियो नए अंदाज के साथ। बाय बाय, जय हिंद दोस्तों।